परमेश्वर के वचन में लिखा है कि हर जगह पुरुष बिना क्रोध और विवाद के पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना किया करें, परंतु जिनके हाथ ही नहीं हैं वे कैसे प्रार्थना करेंगे? तो यहाँ पर बात हाथ की नहीं परंतु हमारे मन की है कि हम अपने मन को परमेश्वर की तरफ लगाकर परमेश्वर से कैसे प्रार्थना करें। इसलिए जिनके हाथ हैं वे भी और जिनके हाथ नहीं हैं वे भी, वे दोनों अपने मनों को परमेश्वर की तरफ लगाकर परमेश्वर से प्रार्थना करें। अब चलिए हम वचन, परमेश्वर के वचन को समझेंगे, इसके सही अर्थ को जानेंगे कि वास्तविक में परमेश्वर का वचन हमसे क्या कह रहा है। और परमेश्वर के वचन में लिखा है कि पुरुष हर जगह बिना क्रोध और विवाद के पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना किया करें। तो यहाँ पर वचन से तीन बातें निकलकर सामने आती है। तो पहला है कि पुरुष बिना क्रोध के प्रार्थना करें, और दूसरा है कि बिना विवाद के प्रार्थना करें, और तीसरा है पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना करें। जब हम क्रोध में रहकर या गुस्से में रहकर परमेश्वर से प्रार्थना करेंगे तो अवश्य है कि हमारी प्रार्थना में नम्रता और दीनता नहीं होगी। और जब हमारी प्रार्थना में नम्रता और दीनता नहीं होगी तो महान परमेश्वर ऐसी प्रार्थनाओं को स्वीकार नहीं करता जिस प्रार्थना में नम्रता और दीनता नहीं होती। क्योंकि जब हम क्रोध में रहकर प्रार्थना करेंगे या गुस्से में रहकर प्रार्थना करेंगे तो जिसके प्रति हमारे मन में क्रोध होगा या गुस्सा होगा उसके लिए हमारे मन से बद्दुआ निकल सकती है। जैसे कि संसार के भाई बहन अपने दुश्मनों के सर्वनाश के लिए अपने ईश्वर से बद्दुआ मांगते हैं कि मेरे दुश्मन का नाश हो जाए, उसका हाथ पैर टूट जाए, उनका नुकसान हो जाए या उनके प्राण निकल जाए। इस तरह से संसार के बहुतेरे लोग प्रार्थना करते हैं और अपने दुश्मनों के लिए बद्दुआ मांगते हैं, क्योंकि शैतान ने बहुतेरे लोगों के हृदय में नफरत और गुस्से के बीज को बो कर रखा है। इसलिए संसार के भाई बहन ऐसी प्रार्थना करते हैं। परंतु हमारा महान परमेश्वर नहीं चाहता कि हम ऐसी प्रार्थना करें और किसी के लिए बद्दुआ मांगें, क्योंकि महान परमेश्वर ने हमारे होठों को किसी को श्राप देने के लिए नहीं बनाया है और न ही किसी को बद्दुआ देने के लिए बनाया है, परंतु महान परमेश्वर ने हमारे होठों को अपनी महिमा के लिए बनाया है, अपनी बड़ाई और अपनी प्रशंसा के लिए बनाया है।
इसलिए यदि कोई हमें बेवजह परेशान करता है या हमें बेवजह सताता है तो भी हम उसके लिए परमेश्वर से आशीष मांगें, उसके लिए परमेश्वर से दुआ करें, उसके अच्छे जीवन के लिए परमेश्वर से प्रार्थना करें। जैसे कि रोमियो बारह अध्याय चौदह आयत में लिखा है, अपने सताने वालों को आशीष दो आशीष दो, श्राप न दो। अक्सर जब इंसान क्रोध में आकर परमेश्वर से प्रार्थना करता है तो या तो वह खुद के लिए बद्दुआ माँगता है या दूसरों के लिए बद्दुआ मांग लेता है। तो ऐसी प्रार्थना परमेश्वर को स्वीकार नहीं होता। इसलिए प्रार्थना करते समय हम अपने मन से सारे क्रोध को दूर कर दें, अपने सारे गुस्से को दूर कर दें, जिससे कि हमारे मन से किसी के लिए बद्दुआ ना निकले। सिर्फ प्रार्थना के समय ही क्यों, परंतु बाकी समय में भी हम अपने हृदय में क्रोध को उपजने न दें, गुस्से को उपजने न दें, क्योंकि हमारा पल भर का क्रोध, हमारा पल भर का गुस्सा हमारे शांतिमय जीवन में कलह उत्पन्न कर सकता है, हमारे जीवन को क्लेश में डाल सकता है, हमारे परिवार को बिखेर सकता है, हमारे घर को उजाड़ सकता है, हमारे बने बनाए काम को भी बिगाड़ सकता है। क्रोध करने से न केवल हमें ही नुकसान होता है, परंतु हमारी वजह से दूसरों को भी नुकसान होता है। इसलिए न तो हम प्रार्थना करते समय क्रोध में आकर प्रार्थना करें और न ही प्रार्थना के बाहर क्रोध करें, क्योंकि परमेश्वर ने हमें क्रोध के लिए नहीं, परंतु प्रभु यीशु मसीह में उद्धार पाने के लिए बनाया है। जैसा कि हम पहला थिस्सलुनीकियों पाँच अध्याय नौ आयत में पढ़ते हैं, तो यहाँ पर लिखा है, क्योंकि परमेश्वर ने हमें क्रोध के लिए नहीं, परंतु इसलिए ठहराया है कि हम अपने प्रभु यीशु मसीह के द्वारा उद्धार प्राप्त करें। इसलिए परमेश्वर चाहता है कि हम नम्र और दीन होकर उससे प्रार्थना करें और प्रभु यीशु मसीह के उद्धार में बढ़ते जाएं, क्योंकि क्रोधी मनुष्य के लिए स्वर्ग में कोई स्थान नहीं है। जैसे कि परमेश्वर के वचन में लिखा है, मत्ती रचित सुसमाचार पाँच अध्याय तीन और पाँच आयत में, धन्य है वे जो मन के दीन हैं, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है। और धन्य है वे जो नम्र हैं, क्योंकि वे पृथ्वी के अधिकारी होंगे। इसलिए हम नम्र और दीन होकर परमेश्वर से प्रार्थना करें। क्रोध हमारे जीवन का वह शत्रु है जो हमारे मन की शांति और आनंद को छीन लेता है, खा जाता है। जैसे कि कुछ लोग क्रोध में आकर अपना ही नुकसान कर लेते हैं, अपने हाथों को ब्लेड से काट लेते हैं, अपने शरीर को नुकसान पहुंचा लेते हैं। तो कुछ लोग क्रोध में आकर अपने मोबाइल को तोड़ देते हैं, तो कुछ लोग अपने और किसी सामान को फोड़ देते हैं, तो कुछ लोग क्रोध में आकर बड़ी तेज़ी से गाड़ी चलाते हैं, जिससे खुद को और दूसरों को भी जान का खतरा बना रहता है।
इसलिए क्रोध करना हमारे जीवन के लिए कहीं भी सही नहीं है। एक प्रकार से कहें तो क्रोध हमारा शत्रु है। क्रोध एक ऐसा स्वभाव है जिसका कोई मित्र नहीं बनना चाहता। मैं भी जब पहले चर्च नहीं जाता था, चर्च की संगति नहीं करता था, तो बहुत क्रोधी था, बहुत गुस्सैल प्रवृत्ति का था और गुस्से में आकर मैंने अपने कई मोबाइल भी तोड़ डाले हैं। हालांकि बाद में मैं पछताता था कि ये मैंने क्या कर दिया, परंतु प्रभु यीशु मसीह का धन्यवाद हो कि उसने मेरे जीवन को, मेरे स्वभाव को धीरे-धीरे बदल दिया। ये गुस्सा, ये क्रोध अनायास ही आ जाते हैं, इसे बुलाना नहीं पड़ता और ये किसी से पूछकर भी नहीं आते और न ही किसी को बता कर आते हैं। इसलिए हम गुस्से से सावधान रहें। जैसे कि कई घरों में लिखा रहता है कि कुत्ते से सावधान रहें, ठीक उसी प्रकार से हम गुस्से से सावधान रहें। तो अभी हमने जाना कि हमें क्रोध में आकर, गुस्से में आकर परमेश्वर से प्रार्थना क्यों नहीं करनी चाहिए। अब हम दूसरा जानेंगे कि हम बिना विवाद किए, अर्थात बिना किसी से लड़ाई झगड़ा किए परमेश्वर से कैसे प्रार्थना करें। तो इसका भी उदाहरण लगभग पहले के ही जैसा है जो मैंने अभी आपको बताया। तो चलिए हम जान लेते हैं परमेश्वर के वचन की सच्चाई को, इसके सही अर्थ को, कि वास्तविक में परमेश्वर का वचन बिना विवाद के, बिना झगड़े के प्रार्थना करने के लिए क्यों कह रहा है। और परमेश्वर के वचन में लिखा है कि परमेश्वर के दास को झगड़ालू नहीं होने चाहिए। न तो हम खुद किसी से लड़ाई झगड़ा करें और न ही दूसरों को लड़ाई झगड़ा करने के लिए उत्साहित करें, क्योंकि लड़ाई झगड़ा करना या लड़ाई झगड़ा करवाना ये दोनों जानवरों का काम है। इसलिए हम लड़ाई झगड़े से दूर रहें। और यदि कोई हमें लड़ाई झगड़ा करता है तो हम वहाँ पर चुपचाप रहें या फिर उस जगह से चुपचाप निकल जाएं। और फिर भी यदि कोई हमें जानबूझकर लड़ाई करता है तो प्रभु यीशु मसीह ने हमें सिखाया है कि हमें क्या करना चाहिए। हम उन्हें क्षमा कर दें, जैसे कि मत्ती 5 अध्याय 39 आयत में लिखा है, यदि कोई तेरी एक गाल पर थप्पड़ मारे तो उसकी ओर दूसरा भी फेर दे। परमेश्वर नहीं चाहता कि हम किसी से बदला लें या बदला लेने के बारे में सोचें। अब शायद कोई भाई बहन मुझसे ये सवाल करे, तो क्या हम जुल्म को सहते रहें? कोई हमें मारता रहे, कोई हमें सताता रहे, तो क्या हम उसे सहते रहें? तो यहाँ पर जुल्म सहने का मतलब डरपोक बनना नहीं है, परंतु अपने ईश्वरीय स्वभाव को प्रकट करना है। और ईश्वर मनुष्य से कभी लड़ाई झगड़ा नहीं करता। यीशु ने कहा है कि जिसके पास परमेश्वर का वचन पहुंचा वे ईश्वर हैं।
और यही वचन हमें ईश्वर के जैसा बनाता है। और ईश्वर मिट्टी के बने हुए पुतलों से लड़ाई झगड़ा नहीं करता। हो सकता है कि कोई हमें बार बार लड़ाई झगड़ा करता हो या हमें बार बार परेशान करने की कोशिश करता हो, फिर भी परमेश्वर के वचन में लिखा है कि अपने शत्रुओं से प्रेम रखें। और यदि हम अपने शत्रुओं से प्रेम रखेंगे तो अवश्य है कि हम उनके अच्छे जीवन के लिए, अच्छे व्यवहार के लिए परमेश्वर से प्रार्थना करेंगे। जैसे कि हम अपने परिवार के लिए प्रार्थना करते हैं, अपने माँ बाप के लिए प्रार्थना करते हैं, अपने भाई बहनों के लिए प्रार्थना करते हैं, अपने बच्चों के लिए प्रार्थना करते हैं, अपनी पत्नी के लिए प्रार्थना करते हैं या फिर अपने पति के लिए प्रार्थना करते हैं। इसलिए बाइबल हमें अपने शत्रुओं से प्रेम करना सिखाती है, न कि लड़ाई करना। रोमियो बारह अध्याय बीस आयत में लिखा है, यदि तेरा बैरी भूखा हो तो उसे खाना खिला, और यदि प्यासा हो तो उसे पानी पिला। प्रभु यीशु मसीह को भी बहुत सारे लोगों ने मारा पीटा, उसके मुंह पर थूका, उसे कांटों का मुकुट पहनाया, उसे उनतालीस कोड़े मारे, उसके हाथ और पाँव में कीले को ठोंक दिए। तो भी प्रभु यीशु मसीह सहता रहा और उन सबको क्षमा कर दिया, क्योंकि ईश्वर मनुष्य से लड़ाई नहीं करता। परंतु यदि कोई मनुष्य को मारने के लिए तलवार उठा लेता है या कोई हथियार उठा लेता है तो वे ईश्वर नहीं हो सकते, क्योंकि सच्चे ईश्वर को हथियार उठाने की ज़रूरत ही नहीं है। कई बार ऐसा भी होता है कि अनायास हमारे किसी से झगड़ा हो जाती है तो हम कहते हैं कि आज मेरा दिन खराब हो गया। इसलिए बाइबल कहती है कि हम बिना किसी से विवाद किए, बिना किसी से लड़ाई झगड़ा हुए अपने महान परमेश्वर से प्रार्थना करें, जिससे कि हमारा दिन खराब ना हो। अब हम पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना करने के बारे में जानेंगे। जब हम अपने हाथों को उठाकर परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं तो इसका मतलब हम अपने आप को पूरी तरह परमेश्वर को सौंप देते हैं, अपने आप को पूरी तरह परमेश्वर को सरेंडर कर देते हैं। जैसे कि पुलिस कोई मुजरिम से कहता है कि हैंड्स अप, मतलब अपने हाथ ऊपर करो, तो मुजरिम तुरंत अपने हाथ ऊपर कर लेता है। मतलब अपने आप को एक मुजरिम पुलिस को पूरी तरह सरेंडर कर देता है। परंतु जो मुजरिम बार बार चेतावनी के बावजूद भी अपने हाथ ऊपर नहीं उठाता तो पुलिस तुरंत उसे गोली मार देता है। इसलिए जब हम अपने हाथ उठाकर परमेश्वर से प्रार्थना करते हैं तो इसका मतलब हम अपने आप को परमेश्वर को पूरी तरह सरेंडर कर देते हैं, पूरी तरह अपने आप को परमेश्वर को सौंप देते हैं। तो अभी हमने जाना हाथ उठाकर परमेश्वर से प्रार्थना करने का सही अर्थ। अब हम जानेंगे पवित्र हाथों के विषय में कि पवित्र हाथ किसे कहते हैं।
जिसे उठाकर परमेश्वर से प्रार्थना करना चाहिए। <clears throat> तो ऐसे हाथ जो पूरी तरह पाप से निर्दोष हैं, निष्कलंक हैं, उसे ही पवित्र हाथ कहते हैं। परंतु यदि हमारे हाथों में अभी तक पाप के दाग लगे हैं, अभी तक पाप हो रहे हैं, तो इसका मतलब हमारे हाथ पवित्र नहीं है। और परमेश्वर के वचन में लिखा है कि पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना किया करें। तो यदि हमारा हाथ अभी भी किसी मूर्ति की इबादत कर रहा है तो इसका मतलब हमारे हाथ अशुद्ध हैं, क्योंकि हमारा जिंदा परमेश्वर मूर्ति पूजा से सख्त घृणा करता है। यदि हमारा हाथ अभी भी चोरी करता है या घूस लेता है या किसी भी ऐसे पाप के काम में लिप्त है तो अभी हमारे हाथ अशुद्ध हैं। और अशुद्ध हाथों को उठाकर चाहे बार बार प्रार्थना क्यों न करें, हमारी प्रार्थना स्वर्ग तक नहीं जाएगी, स्वर्ग तक नहीं पहुंचेगी। क्योंकि परमेश्वर के वचन में लिखा है कि पवित्र हाथों को उठाकर परमेश्वर से प्रार्थना किया करें। तो आज के लिए बस इतना ही। महान परमेश्वर इन वचनों के द्वारा आपको और आपके पूरे परिवार को प्रभु यीशु मसीह के नाम में आशीष प्रदान करें। आमीन।